ओम नमो भगवते वासु देवाय नमह नमस्कार मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि मीन रासी वालों का 18 अगस्त 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुनें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या नहीं हो लेकिन उससे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें विरिश्चिक मीन एसपेशल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वेडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वला हूँ आपके आज के दिन के धन संपती के बारे में मित्रों पैसों के द्रिश्टी कौन से आज का दिन आपके लिए बहुत जियादा बहतर और सांदार है आप में से जिन लोगों ने आज से पहले कहीं भी धन संपती का निबेस किया था तो आज के दिन पहले किये गए निबेस के वजह से आपको पैसों का फाइदा बहुत जियादा होगा और आज के दिन आपके जीवन में पैसों की कहीं कोई शमस्या नहीं होगी वैसे अगर आपके घर पडिवार की बात करें तो पडिवारिक जीवन के द्रिश्टी कौन से आपका शमय सामाढ़ने से थोरा सा नीचे है आज के दिन आपने घर पडिवार में अगर आप कोई पडिवर्तन करते हैं कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले अपने घर वालों से आप बात करें और घर वालों से बात करने के बाद ही आप कोई पडिवर्तन करें अन्य था आज के दिन आपके घर पडिवार का माहौल खराब हो जाएगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध है तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका समय अच्छा बीतेगा आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो आज के दिन आप अपने दिल की बातें अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से सेयर कर सकते हैं इसमें कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके कामकाज की ओर देखा जाए तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका अश्चम है सामाननी रहेगा आज के दिन अगर अपने कामकाज में अपने काड़े च्छत्र में आप कोई पडिवर्तन करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले अपने कामकाज के बारे में आप सारी जानकाड़ी प्राप्त करें और सारी जानकाड़ी प्राप्त करने के बाद ही आप कोई फैसला करें इसके बाद है आपका दामपत्य जीबन तो दामपत्य जीबन के दृष्टी कोन से आपका समय अच्छा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन साथी का सहयोग आपको बहुत जयादा मिलेगा और जीबन साथी के सपोर्ट उनके सहयोग के वजह से आज के दिन आपके बैबाहिक जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है लाल और मेरून आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है पांच यनी की फाइब दोस्तों आज के दिन अपने समय को बहतर और सांदार बनाने के लिए एक मंत्र है उस मंत्र का जब आप कम से कम 11 बार करें आपका शमय सांदार हो जाएगा वो मंत्र है ओम गंगन पत ये नमह इस मंत्र का जप अगर आप आज के दिन कम से कम 11 बार करते हैं तो आपका शमय सांदर हो जाएगा तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस वेडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें साथ में इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें धन्यवाद